Assalamu alaikum students Today our topic for discussion is Plastids आज हम लोग ने Plastids की बात करनी है Plastids की अगर हम Definition की बात करें तो Membrane Bonded Mostly Pigment Containing Bodies तो ये आपकी बुक के इंदर डेफिनेशन लिखी हुई है यानि के इनके गिर्द Membrane मौझूद होगी और Membrane के अंदर Mostly का लवज यूज किया गया है सबस्टांस को कहते हैं आसान अलफाज में तो दो बाते हैं और दोनों Confusing बाते हैं एक तो Membrane Bonded में हमें ये नहीं पता चार रहा है कि आया Single Membrane है या Double Membrane है चुक्के मैं डिसकस करूँगा कि Single Membrane Bonded भी हो सकते हैं Plastids और Double Membrane भी हो सकते हैं और Mostly Pigment Containing Bodies का मतलब है कि ज्यादा तर के अंदर Pigment मौझूद है कुछ के अंदर Pigment मौझूद नहीं है नौर्मी तोर पर ये जो Plastids हैं ये Plant Cells के अंदर पाए जाते हैं और Plant Cells के साथ साथ ये Algae Cells के अंदर भी यानिके Algae के अंदर भी मौझूद होते हैं अगर हम Types of Plastids की बात करें तो जो आपकी टेक्सबुक के अंदर लिखा हुआ है There are three types of Plastids जिसमें से number one chloroplast हाजाएंगे number two chromoplast हाजाएंगे और number three lycoplast हाजाएंगे इनके लावा एक और type होती है इनको हम immature Plastids कहते हैं तो हम भी three types को discuss करेंगे अगर आप इन three types को देखते हैं तो इन में से जो chloroplast है यह double membranus है यानि कि इनकी two membrane होंगी बाकी जो दो बज़ते हैं chromoplast और lycoplast यह single membranus है तो इससे तो हमें clear हो गया कि आया double membranus है यह single membranus है और एक और बाज याद कर लें chloroplast के अंदर हम देखेंगे pigment मौझूद होता है chromoplast के अंदर भी pigment मौझूद होता है color substance लेकिन lycoplast के अंदर pigment मौझूद नहीं होता इससे हमें यह भी clear हो गया कि mostly pigment containing bodies का मतलब है कि दो के अंदर pigment मौझूद है chloroplast और chromoplast जब कि तीसरे के अंदर pigment कलर सब्स्ट्रांस मौजूद नहीं है पहली टाइप को अगर हम स्टार्ट करें डाडिस क्लोरो प्लास्ट अगर हम डिटेल्ड चैप्टर नमर 11 के अधर रिट होगा चुक्क हम लोगों ने वहां पर जाकर फोटो सेंसिस को डिस्कस करना है लेकिन यहां पर लिखा वत अगर अगर हम डिस्कस करें तो जो ग्लोरो प्लास्ट है यह जो फोटो सिंथेटिक प्लांट सेल्ड होते हैं इनके अंदर डबल पिगमिंट को आरगेनिक कमपाउंट है और इस ग्रीन पिगमिंट को हम क्लोरफिल का नाम देदे het और यह क्लोरफिल ऐपेकली यह लाइट को एब्सॉर्ब करेगा जो सनलाइट एनरजी है लाइट को iOS के बाद ultimally इसितलाइट को किवर्ट किया होता है और यह रायाद करता है की क्लोरी यूखर्ट माज़ूदा की अंदर मौजूद होंगे है पूड की क्रेपरेशन करें नहीं होगा अब जो सब्से इमपॉर्टन चीस है जो क्लोरे फिल molecule है यह resemble करते हैं जो heme group of hemoglobin है अब hemoglobin आप लोगों को पता है यह protein है जो हमारी body के अंदर oxygen की transporting का काम करती है और hemoglobin में हम लोगों ने discuss किया four chains है two alpha और two beta chains है और हर chain के अंदर आपको एक prostatic group नजर आएगा जिसके साथ एक oxygen molecule bind करेगा that is heme group और heme group अगर आप देखते हैं तो heme group की अगर हम बात करें जो prostatic group के तोर पर act कर रहा है इस heme group को अगर आप सामने रखें और साथ में अगर आप chlorophyll molecule को दोनों को मैं parallel रख लेता हूं तो आप देखें कि heme group और chlorophyll molecule की structure resemble कर रही है exactly अगर मैं कहूंँ तो गल्त नहीं होगा लेकिन identical नहीं है बिलकुल exactly नहीं मैं कहूंँगा काफियाद तक आप देखें कि मुशाबियत है जो heme group है और जो chlorophyll molecule है बस जो main difference है heme group में अगर आप central element देखते हैं तो हमारे अंदर मौजूद है hemo globin के अंदर अगर हम chlorophyll की बात करें तो इनका size vary कर सकता है उनकी shape vary कर सकती है इनके diameter की अगर हम बात करें तो that is 4 to 6 micrometer इनका diameter है अगर इनी chlorophyll molecule को आप light microscope के नीचे observe करते हैं तो यह basically आपको heterogeneous structure के तोर पर नज़र आएंगे heterogeneous का मतलब है आपको different चीजें आपको नज़र आएंगी mix up की होंगी और basically इस पूरी structure के अंदर जो heterogeneous structure है इसमें आपको small granules नज़र आएंगे जिनको हम granum कहते हैं और granum embedded होंगे दंसे होंगे एक jelly lag substance के अंदर जिसको हम matrix का नाम देते हैं तो यह तो होगी जी simple अगर आप light microscope से chloroplast को observe करते हैं लेकिन अगर आप ultra magnification की तरफ जाते हैं ultra structure की तरफ जाते हैं यानि कि इनी chloroplast molecule को आप electron microscope के नीचे observe करते हैं तो आपको three different parts आपको इनके नजर आएंगे जिन मेंसे number one envelope हो जाएगा number two stroma हो जाएगा और number three thalakides हो जाएगे तो यह तीन parts आपको वाज़ा नजर आएंगे अगर हम envelope की बात करें अगर हम covering की बात करें क्लोरोप्लास्ट की तो अभी मैंने discuss किया है यह double membranous structure है एक आपको outer membrane नजर आएगी जो बिलकुल आपको smooth नजर आएगी और एक आपको inner membrane नजर आएगी जो आपको folding की फार्म में नजर आएगी sex की फार्म में नजर आएगी और इन individual sex को हम thalakides का नाम देते हैं बाराल जी यह double membranous structure है दो membrane है और यह envelope के तोर पर act करती है क्लोरोप्लास्ट की स्टोमा की अगर मैं बात करों तो that is liquid portion of क्लोरोप्लास्ट और यह ज़्यादा तर जो volume है क्लोरोप्लास्ट का यह occupy कर रहा होता है यह cover कर रहा होता है और basically यह वो fluid है जो surround कर रहा होता है तेलाकाइड को और इस fluid के अंदर आपको ribosomes मिल जाते हैं कुछ और small circular DNA मिल जाता है again आपको दो चीज़े मेरी हैं स्टोमा के अंदर आपको genetic material भी मिल रहा है map भी मिल रहा है और आपको ribosomes यह यह प्रोटीन factory भी मिल रही है इसका मतलब यह हुआ कि क्लोरोपलास्ट है यह second organelle है जो self-replicating organelle है जिसा मैंने mitochondria की बात की थी mitochondria भी self-replicating organelle है और chloroplast के अगर हम बात करें तो चुके इनके पास भी अपना DNA इनके पास भी अपने ribosomes है तो again यह self-replicating organelle के तोर पर act करेंगे और stoma वो पार्ट है जो हम detail से discuss करेंगे यहां पर dark reaction होगा यहां पर kelvin cycle होगा यहां पर carbon dioxide को reduce किया जाएगा carbon dioxide की reduction की जाएगी और ultimately carbohydrates की formation करवाई जाएगी अब अगर हम थलाकाइट्स की बात करें जो कि अभी मैंने discuss किया है inner membrane फोल्ड करती है और sex की form में आ जाती है और basically यह flattened structure है और यह flattened structure एक दूसरे को पर arrange हो जाती है और arrange होके यह basically grainum formation करेंगी और साथ में यह inter grainum formation करेंगी अगर मैं एक grainum की बात करता हूँ तो एक grainum के अदर आपको 50 या 50 से ज़्यादा थैलाकाइट्स आपको मिल सकती है और grainum याद कर लें यह जो थैलाकाइट्स होती है जो stack of थैलाकाइट है यानि के group of थैलाकाइट है इसको हम grainum कहरें है थैलाकाइट की जो membrane है इस membrane के अंदर जो plasma membrane है इसके अंदर different types के pigments पाए जाएंगे जिनमेंसे जो सब से common pigment है that is chlorophyll that is chlorophyll A और chlorophyll B इनके लावा दूसरे भी pigments हो सकते हैं यह chapter 11 के अंदर हम detail से discuss करेंगे तो यह याद कर लें कि जो grainum वाला portion है यह green part है यानि के अंदर photosynthetic pigments मौझूद होते हैं जबकि जो दो grainum को link कर रहा है non green part that is known as inter grainum inter grainum का वाज़िया आपकी बुक के अंदर लिखा हुआ है कि inter grainum non green होता है यानि कि inter grainum के अंदर photosynthetic pigment मौझूद नहीं होते हैं और थेलाकाइड वो पार्ट है chlorophyll का जहां पे light fall करेगी sunlight इस sunlight energy को trap किया जाएगा और trap करने के बाद ATP की formation की जाएगी और ATP के साथ NADPH की formation की जाएगी ये chapter 11 के अंदर मैं डेटेल से जब photosynthesis डिसकस करूँगा तो वहाँ पे मैं डिसकस करवाँगा कैसे ATP बनती है कैसे NADPH बनता है और कैसे ATP और NADPH को dark reaction में लेके जाया जाता है और carbon dioxide को reduce करवाके carbohydrates के अंदर convert किया जाता है second अगर हम type की बात करें प्लास्टिट की तो these are non as chromoplast chromoplast का याद करने हैं कि ये color तो देते हैं plant को लेकिन other than green green color ये basically impart नहीं करते और basically जो chromoplast है ये petals of flower में पाए जाते हैं या पिर आपको ripened fruit में मिल जाते हैं और basically इनका जो मकसद होता है insects को attract करना ताकि pollination करवाई जाए चुके flower basically flower के पास दो ही तरीके होते हैं या तो bright color हो जाए insect को attract किया जाए या flower कोई order produce करे nectar produce करे जिसकी वज़ा से insect attract हो जाए और जब insect एक flower से दूसरे flower तक जाते हैं तो ये pollen grains को collect करते हैं और दूसरे flower तक pollen grains को पुंचा देते हैं इसको हम pollination का नाम देते हैं इससे तरह से अगर मैं dispersal of seed की बात करूँ इसको खाता है तो जब ये फल खाएगा तो फल के साथ बीज भी इसके intestine में चले जाएंगे तो animal जब एक जगा से दूसरी जगा जाएगा तो feces जब करेगा फुजलात करेगा तो उसके जरीए चुके seeds digest नहीं होते तो feces के तो फुजलात किसी और जगा पे जाके seed को disperse करने में important role play करेगा थर्ड अगर मैं type की बात करूँ तो जो plastic की दीज़ लीकोप्लास्ट और लीकोप्लास्ट जिसान लीकोसाइट हैं आपके wide blood cells हैं ये भी colorless होते हैं तो ये जो लीकोप्लास्ट हैं ये भी colorless होते हैं shape इनके triangular हो सकती हैं तुबिलर हो सकती हैं किसी और shape में मौझूद होते हैं और basically underground parts of plant में पाइडाते हैं जो जमीन के नीचे plants के parts होते हैं वहां पे ये storage of food का काम करते हैं अगर मैं लीकोप्लास्ट की बात करूँ तो ये basically paranchyma cells में पाइडाते हैं paranchyma cells जो के roots के अंदर मौझूद है stem के अंदर मौझूद है seed के अंदर मौझूद है और in paranchyma cells के अंदर in leukoplast के अंदर basically food को store करवाया जाता है और food की different on the basis of अगर मैं food storage की बात करूँ तो इनको हम further classify कर सकते हैं three types के अंदर number one amyloplast है और amyloplast are concerned with the storage of starch number two alioplast है और alioplast are concerned with the storage of lipids और number three जो types बनेगे leukoplast के इस आर proteinoplast और proteinoplast are concerned with the storage of proteins तो यह जी different categories हम लोगों ने बना ली plastic की different types और उन types को हम लोगों ने जो three types की उनको हम लोगों ने detail से discuss कर लिया Allah Hafiz कल इंशलाम next topic को discuss करेंगे